Examples of reproductive function in reptiles and the birds. First, the contents. Reproductive function in reptiles and reproductive function in the birds. Students, अगर हम सबसे पहले बात रिप्रोडक्टिव स्ट्रेटजीज स्टडी करने से पहले या इस एग्जांपल पढ़ने से पहले Reptiles के अगर कैरेक्टर्स देखें, they are truly terrestrial animals. यानी ट्रूली टेरेस्ट्रियल की का मतलब यह है एम्फीबियंस भी टेरेस्ट्रियल हैं, लेकिन एम्फीबियंस जो होते हैं जब उनको रिप्रोडक्शन करनी होती है वो क्या करते हैं, मॉइस्ट प्लेस की तरफ जाते हैं, वाटर की तरफ जाते हैं। तो इसलिए एम्फीबियंस के लिए हम कहते हैं कि वो ट्रूली टेरेस्ट्रियल नहीं है, यानी वो टेरेस्ट्रियल तो ज़रूर है लेकिन वो फिर भी वाटर पर डिपेंडेंट हैं। जबकि Reptiles जो हैं वो वर्टिब्रेट का फर्स्ट ग्रुप है जो ट्रूली टेरेस्ट्रियल है, मीन्स वो मुकम्मल तौर पर उनको रिप्रोडक्शन के लिए जो वाटर की ज़रूरत नहीं है। अब जो वाटर से यानी कि किस तरह से उसने जो है वो पानी की रिप्रोडक्शन में वाटर की ज़रूरत क्यों नहीं है, इसका बेसिक रोल जो है वो हम कह सकते हैं it is about the egg of the reptiles. ये Reptiles का एग है जिसका स्ट्रक्चर इस तरह से कि उसको वाटर से उसने क्या किया है, रेप्टाइल जो है उसको निजात दिलाई है, उसको रिप्रोडक्शन के लिए उस वाटर की ज़रूरत नहीं होती है। रेप्टाइल के जो एग्स है अगर हम उसकी स्ट्रक्चर देखें, it is a shelled egg. उसके बाकायदा एक शेल मौजूद है और शेल जो उसको प्रोटेक्टिव कवरिंग प्रोवाइड कर रहा है, मैकेनिकल सपोर्ट देगा, मैकेनिकल प्रोटेक्शन देगा कि उसको कोई डैमेज जो है उसको बचाएगा। इसके बाद दूसरी इंपॉर्टेंट थिंग कि जो रेप्टाइल का एग है it is having extra embryonic membranes. इसके पास एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स हैं, तीन एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स हैं, that is the amnion, chorion and the allantois. Chorion जो है ये आमतौर पर मैकेनिकल सपोर्ट के लिए होती है। एमनियन जो है ये मैकेनिकल सपोर्ट के साथ साथ एमनियन के अंदर फ्लूइड होता है, लिक्विड होता है, और जो एम्ब्रियो है वो उस लिक्विड के अंदर ही फ्लोट करता रहता है। इसका मतलब ये हुआ कि एमनियन एमनियन की मौजूदगी में एम्ब्रियो ड्राई नहीं होगा, तो एमनियन का जो फ्लूइड है वो एम्ब्रियो को ड्राई होने से बचा रहा है। इसे जो एलेंटॉइस है, एलेंटॉइस का काम है गैशियस एक्सचेंज के लिए, या फिर जो नाइट्रोजन वेस्ट हैं, वेस्ट मटेरियल जो है उसको एक्सक्रीट करना या स्टोर करने का काम जो होगा ये एलेंटॉइस का होगा। अच्छा, अगर हम रेप्टाइल के एग को देखते हैं, it is having large amount of yolk. Reptile के अंदर बहुत जो है वो एग के अंदर योक की अमाउंट काफ़ी ज़्यादा होती है। रेप्टाइल और बर्ड्स दो ऐसे ग्रुप्स हैं जिसमें योक की अमाउंट बहुत ज़्यादा है। योक एक्चुअली डेवलपिंग एम्ब्रियो का फूड है, तो योक रेप्टाइल के अंदर इतना योक होता है कि एम्ब्रियो की कंप्लीट डेवलपमेंट हो सकती है। इसलिए Reptiles में योक जो है वो चूँकि पूरा एम्ब्रियो की डेवलपमेंट करवा सकता है, इसलिए उसमें कोई भी लार्वल स्टेज की ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो मुकम्मल एक यंग वन जो है वो एग से जो है वो हैच आउट करेगा, जो वो बाहर निकलेगा। तो एम्फीबियंस में अगर हम पीछे चले जाएं, एम्फीबियंस के इनके लार्वल स्टेज क्यों है? क्योंकि एम्फीबियन के अंदर योक की अमाउंट थोड़ी होती है, Reptiles के अंदर योक की अमाउंट ज़्यादा है, इसलिए उसको लार्वल, लार्वल स्टेज की ज़रूरत नहीं है। Reptiles ज़्यादातर वो हैं जो एग ले करते हैं, डेवलपमेंट एक्सटर्नल होती है। लेकिन चंद एक Reptiles हैं, स्नेक्स की कुछ स्पीशीज़ हैं जिसमें आमतौर पर जो एग्स हैं वो बॉडी के अंदर ही रखे जाते हैं और बॉडी के अंदर ही एग हैच आउट करता है और यंग वन जो उसकी बर्थ होती है। तो हालांकि वो इंटरनल एग्स हैं, ठीक है, ये नहीं कि उसने वो एग्स उसमें बने ही नहीं है, उसके एग्स होते हैं लेकिन वो बॉडी के अंदर रखे जाते हैं। तो ऐसे एनिमल्स को हम कहते हैं ओवो विवी पेरस। ओवी पेरस वो हैं जो एग्स ले कर देते हैं, विवी पेरस वो हैं जो जिनमें एग्स हैच नहीं, एग्स नहीं होते हैं, वो यंग वन को बर्थ करते हैं। ओवो विवी पेरस ये दरमियान की कंडीशन है कि एग्स होते ज़रूर हैं लेकिन वो बॉडी के अंदर ही रखे जाते हैं। अगर हम बर्ड्स की बात करें तो बर्ड्स भी हमारे पास Reptiles की तरह बर्ड्स के पास भी एक एग जो है वो शेल्ड एग मौजूद है। Reptiles की निस्बत बर्ड्स का एग जो है वो ज़्यादा हार्ड शेल कैरी करता है, कैल्शियम कार्बोनेट होती है उसमें, यानी कि जिसकी वजह से एक स्ट्रॉन्ग एग होता है। इसलिए बर्ड जो बर्ड्स के एग्स हैं उसके ऊपर जो मेल और फीमेल बर्ड्स होते हैं वो बाकायदा बैठ कर उसको इंक्यूबेट करते हैं, उसको हीट करते हैं ताकि उसमें से यंग वन जो है उसको इंक्यूबेशन हो सके। तो बर्ड्स का जो शेल होता है वो हार्ड है। बर्ड्स के शेल के अंदर योक की अमाउंट ज़्यादा है। Reptiles की तरह बर्ड्स के जो एग्स हैं वो भी डेवलपमेंट प्रोसेस कंप्लीट करवा सकते हैं। अच्छा, अगर हम थोड़ा सा बात करें रेप्टाइल बर्ड्स के अंदर फर्टिलाइजेशन की बात करें तो चंद एक ऐसे हैं बर्ड्स जिसमें बाकायदा जो इंट्रोमिनेट आर्गन्स मौजूद है, यानी फर्टिलाइजेशन के लिए आर्गन्स मौजूद होता है मेल के पास, वो हैं बर्ड्स हैं आमतौर वाटर फाउल्स, जो यानी वाटर के जो परिंदे, आबी परिंदे जिसको हम कहते हैं, वाटर फाउल्स हैं। जबकि जो बाकी बर्ड्स हैं उनके अंदर आमतौर पर सेपरेट जो है इंट्रोमिनेट आर्गन्स जो है वो मौजूद नहीं होता है। आमतौर पर बर्ड्स अपने जो मेल बर्ड है वो अपने स्पर्म जो है वो फीमेल के क्लोएका में डिपॉजिट करता है। अब चूँकि स्पर्म मोटाइल हैं वो खुद ही मूव करके ओविडक्ट में चले जाते हैं और जाकर एग की फर्टिलाइजेशन करते हैं। जी, बर्ड्स के अंदर जो अब एग की डेवलपमेंट, एग चूँकि एक तो एग की केयर बहुत ज़्यादा बर्ड्स के अंदर होती है। बर्ड्स की केयर क्यों ज़्यादा है? एक तो हम बात करें बर्ड्स के अंदर जो होता है वो मोनोगेमी है, यानी बर्ड्स में एक मेल और एक फीमेल ज़्यादातर केसेस में इकट्ठे रहते हैं। तो मेल और फीमेल दोनों मिलकर बर्ड्स क्या करेंगे, अपने यंग वन की केयर करेंगे, एग्स की केयर करते हैं। पेरेंटल केयर बड़ी एक्सटेंसिव होती है, यानी अगर हम amphibians, fish, fish, amphibian, reptile, birds और मैमल्स, इन पांचों ग्रुप्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो पेरेंटल केयर होती है वो बर्ड्स के बच्चों की होती है। बर्ड्स अपने बच्चों की ज़्यादा केयर करेंगे। इस स्लाइड में आप देख सकते हैं कि एक बर्ड्स जो है, जैसे अभी मैंने कहा है कि बर्ड्स के अंदर सबसे एक्सटेंसिव पेरेंटल केयर होती है, क्योंकि जो बर्ड्स के जो यंग वन होते हैं वो आमतौर पर बहुत एक्टिव नहीं होते, उनको पेरेंटल केयर की ज़रूरत होती है, वो इंडिपेंडेंट लाइफ नहीं गुजार सकते हैं। इसलिए बर्ड्स मेल और फीमेल दोनों मिलकर ज़्यादातर केसेस में यंग वन को न्यूरिश भी करेंगे, उसको प्रीडेटर से भी बचाएंगे, और उसके बाद जब तक वो प्रॉपर फ्लाई करने के काबिल नहीं होता पेरेंट्स उसको बाकायदा केयर करेंगे।